नमस्कार फड़ाफट खबरों के साथ मैं प्रतीक्षा हाजर हूँ एक बार फिर आप सब को डेश दुनिया की बड़ी खबरों से रूबरू कराने आईए नज़र डालते हैं आज की बड़ी दस खबरों पर जेमु कशमीर के मुद्धे पर कउंगरिस केनेता सैफु ददीन सोज के बयान पर विवाद बढ़ता दिख रहा है सैफु दिन सोज ने पाकिस्तान के पूर रास्पति परवीज मुशर्फ के उस बयान का समर्तन किया जिसम्हें उन्होंने कहा था कि कशमीری आज़ादी चाहत अब अमरनात यात्रियों की सुरक्षा का जिम्मा लेंगे श्रधालूं का ये महा कवच आतंकियों का महा काल सावित होगा नागलेंड में नकसलियों से हुई मुटभेड में ननिताल के रहने वाले एक और जवान शहीद हो गए हैं 22 साल के यश परगाई ननिताल के ओखल कांडा ब्लॉक के भदर कोट के रहने वाले थे बताईए जा रहा है कि रात को नगालेंड में नकसलियों से मुटभेड हुई थी और इस मुटभेड में यश परगाई शहीद हुए 2019 चुनाव में एक साल पहले बिहार एंडिये में सीटों को लेकर चल रही खीचतान अभी विजारी है जेडियो और बीजेपी के बीच बात बनती नहीं दिख रही जेडियो जहां 25 सीटों की मांग कर रही है वहीं बीजेपी 22 सीटों से कम लड़ने पर राजी नहीं है बावजूद इसके जेडियो और एंडिये के घटक दलों के बीच व्यापक समझोते की उमीद लगाय हुए है ताकि 2019 के लोकसभा और 2020 में बिहार के विधानसभा चुनाफ के लिए प्रतेक पार्टी की सीटों के जिम्हदारी नरधारित हो उतर प्रदेश के जादतर हिस्सों में प्रचंड गर्मी का प्रकोप है भीशन गर्मी में बारिश की बार्ट जोर है लोगों को अभी कुछ और दिन इंतजार करना पड़ेगा आंचलिक मौसम केंदर के निदेशक जेपी गुपता ने बताया कि प्रदेश के जादतर हिस्सों में चलचलाती धूप और लू के कारण तापमान बढ़ा हुआ है ये सिलसला अभी आगे भी कुछ दिन और जारी रहेगा जारकन के खूटी जिले के अड़की थानक शित्र में पांच लड़कियों के साथ सामोहिक बलातकार का मामला सामने आया है ये मामला 19 जून का है जब नीजी सामाजिक संस्था आशा किरन की टीम मानवत तसकरी के खिलाफ नुकड नाटक करने वहां पहुँची थी बताये जा रहा है कि पांच-छे लोग बाइक पर आये और बंदूक की नोग पर जबरदस्ती लड़कियों को जंगल की ओर ले गए जहां उनके सामोहिक तुशकन हुआ है बताये गिया कि इन लड़कियों के साथ कुछ पुरुश भी थे जिनकी पिटाई की गई करनाटक के मुख्यमंत्री एच्टी कुमारस्वामी जहां एक और अपने मंत्रियों से अपील कर रहे हैं कि वो नई कारें ना खरीदें सरकारी दफ्तरों और घर के नवीरिक करनण में जादा खर्च ना करें वहीं करनाटक के खादी और नागरी का पूर्ती मंत्री जमीर एहमद अपने लिए SUV कार की मांग कर रहे हैं उन्होंने कार्मिक विभाग और प्रशाशनिक सुधार को पत्र लिख कर इनोवा की जगां SUV की फॉर्चुनर कार मांगी है पूरे से गिरफतार किये गए टेरर फंडी के मास्टर माइं रमेश शाह ने पूछताच में कई बड़े खुलासे किये हैं कश्मीर में पत्थर बाजों और नौर्थीस्ट वक करनाटक समेत कई राज्यों में आतंकियों का पैसा मुहया कराने में रमेश की बड़ी भूमिका सामने आई है पहले मैच में ड्रॉक इली मजबूर होने वाली अर्जंटीना की टीम फीफा विशुकप 2018 के अपने दूसरे मैच में क्रोईशिया से बुरी तरह हार गई है निजनी नोवगराथ स्टेडियम में गुरूब डी के मुकाबले में गुरुबाद देराथ क्रोईशियाई टीम ने तीन शून से अर्जंटीना को शेकस दी इसके साथ ही क्रोईशियाई ने लगातार दूसरी जीत के साथ अंतिम सोला में अपनी जगे बना ली गूगल ने अपने नए एंड्रोइड डिवाइस के लिए एक फीचर शुरू किया है जिसमें भारत समेत दुनिया के कई देशों में यूजर इंटरनेट करेक्शन के बगैर वेब सर्च कर सकते हैं गूगल के एंडरोइड अफ्लाइन प्रोड़क्ट मैनेजर ने ये बताया कि जब आप इंटरनेट से जूड़ी नहीं होंगे और वाइफाई उपलब्द नहीं होगा तब भी स्वता सम्बंधित लोकेशन से वांचित आलेक आप डाउनलोड करें तो ये थी देश की दस बड़ी खबरें ऐसी खबरों से हम लगतार आपको रूबरू कर आते रहेंगे पंचैती टाइम्स के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद नमस्कार